Welcome back जी, सुबह से आगे में खुश आमदीद। अरे एक मिनट ठहरे हैं ज़रा, मैं स्क्रीन देख रही हूँ अभी। आपने मेरे साथ आज मैचिंग क्यों नहीं की? ये क्या बात हुई वैसे?
नहीं, मैं अब पिंक पहन के आता,
तो क्यों ना पहनते? इसमें क्या है, लड़के पिंक नहीं पहन सकते क्या?
ये आप बताएं हमें।
ये आप बताएं हमें, पहन सकते हैं? मैं कहती हूँ पहन सकते हैं। रंगों का कौन सा जेंडर होता है भाई?
नहीं, मुझे लगता है कि पिंक का थोड़ा सा बहरहाल जेंडर होता है।
नहीं होता, बिल्कुल भी नहीं होता। क्या ब्लू का कोई जेंडर होता है? कहा जाता है ना लड़के ब्लू पहनते हैं, लड़कियां पिंक पहनती हैं, ऐसा क्यों है? रंग रंग तो रंग होते हैं, रंग तो रंग होते हैं।
हाँ, रंग तो वैसे रंग होते हैं।
तो इसमें तो आप गलती माने, गलती माने, गलती माने।
मैंने मैंने पिंक ब्लश ऑन लगाया है। <laughs>
<laughs> नहीं, वो ब्लश ऑन नहीं था, वो कल हमने जो स्ट्रॉबेरी का पैकेज दिखाया था, ये स्ट्रॉबेरीज का ग्लो है इनके फेस पे।
ये देखें, इसे कहते हैं रंग में भंग। अब ठीक है।
<laughs> रंग में भंग। मुझे लगा शायद आप ऐसे नाराज हो गए आज आपने।
नहीं नहीं, अल्लाह ना करे जी हमारी कभी नाराजगी हो, अल्लाह ना करे।
चले वाइट पहन लेते हैं, अब आइंदा मैचिंग का बहुत ख्याल रखना, ठीक है?
ठीक है ठीक है ठीक है, जैसे आप कहती हैं।
I am very very particular.
वैसे किस किस मामले में आप पर्टिकुलर हैं जी? टाइम पे आप आती हैं, इसमें मैंने देखा बहुत पर्टिकुलर हैं आप।
मैं टाइम टाइम में बहुत ज़्यादा पर्टिकुलर हूँ और मैं <laughs> और किस चीज़ में हूँ <laughs> और मैचिंग में मैचिंग में मैं बहुत ज़्यादा पर्टिकुलर हूँ।
ओके चले जी, ओके। कोई लिखने पढ़ने में पर्टिकुलर हो, कोई ड्राइंग में पर्टिकुलर हो, कोई रंगों के साथ खेलने में पर्टिकुलर हो।
उस अब सारा कुछ मैंने करना, अब इतने सारे दुनिया में टैलेंटेड लोग हैं, इतनी प्यारी प्यारी बच्चियाँ हैं, इतने प्यारे प्यारे बच्चे हैं जो कि इतना अच्छे टैलेंट हमें यहाँ पे आके दिखाते हैं, बताते हैं।
बिल्कुल है, बिल्कुल है, यस। और लोग हमें बताते भी हैं अपने टैलेंट से मुताल्लिक़, और हम उन्हें इनवाइट भी करते हैं और कुछ टैलेंट को हम ढूंढते भी हैं।
हाँ एग्जैक्टली।
जैसे कि अगर कोई किसी की एक खूबसूरत सी पेंटिंग हमें नज़र आ जाए या पोर्ट्रेट नज़र आए जी किसी प्लेयर का बनाया है और वो क्या ज़बरदस्त बनाया है, फिर उस प्लेयर को प्रेजेंट भी किया है, तो फिर हम कहते हैं अच्छा इतना टैलेंट जो छुपा के रखा था, आओ ज़रा हमारे पास प्रोग्राम में, ताकि हम भी समझ पाएँ और देख पाएँ कि हमारे प्यारे प्यारे से बच्चे सुपर टैलेंटेड आखिर कैसे हैं। शौक़ होता है या रास्ता वालिदैन दिखाते हैं, किस तरह से अपने टैलेंट को पॉलिश करते चले जाते हैं। तो ज़रीश नियाज़ी, ये देखिए किस तरह खूबसूरत अंदाज से वो पोर्ट्रेट बना रही हैं, क्या ज़बरदस्त है जी।
अरे वाह, ये देखें
पेंसिल स्केचिंग कि जो देखता है वो एक बार पूछता ज़रूर है कि अरे सीखा कहाँ से, उस्ताद कौन है।
और कितना एक्यूरेट है, कितना एक्यूरेट है शोएब। इस वक्त मैं तो हैरान हो रही हूँ।
यस,
और इनकी उम्र जब जब हम बताएंगे, इनसे मुलाकात अभी करवाएंगे तो वो भी आप सब दंग रह जाएंगे कि एक तो होता है ना इतने सालों की प्रैक्टिस या इतने सालों की मेहनत के बाद ऐसे महारत आती है, लेकिन गॉड गिफ्टेड टैलेंट होता है कुछ लोगों के पास।
हम्म,
ये देखें जी,
ये देखिए ज़बरदस्त बाबर आजम का पोर्ट्रेट बन रहा है ये। तो ये जो ने शादाब का प्रेजेंट किया, उन्होंने बाबर का भी प्रेजेंट करना है।
इन्होंने प्रेजेंट भी किया उनको, शायद आपका प्रेजेंट किया, ठीक है।
तो हमारे साथ ज़रीश न्याजी मौजूद हैं, she is twelve years old. Good morning करते हैं उनको। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप?
वालेकुम अस्सलाम। I am fine, thank you.
सुबह नाश्ते में क्या खाया है?
अनफॉर्चुनेटली नाश्ता नहीं कर
ऐसा बिल्कुल नहीं करना किसी ने, नाश्ता करना है तगड़ा नाश्ता करना है, लेकिन नाश्ते के बगैर भी वो एनर्जेटिक हैं।
अनफॉर्चुनेटली नाश्ता नहीं है, ऐसा नहीं करना किसी ने।
हम ब्रेक पर भी गपशप लगा रहे थे उनसे, काम उनका देख भी रहे थे, बहुत से स्केचेस वो लेकर भी आए, कुछ हम आपको दिखा भी रहे हैं। बल्कि हम कोशिश करेंगे सबीन के during the show, during the conversation हम इनसे कहेंगे कि यार एक स्केच बनाएं भी, फिर देखते हैं ना कि लाइव स्केचिंग में कितनी महारत है।
मेरा मेरा बनवाते हैं, मेरा बनवाते हैं।
आपका बनवाएंगे जी, आपका बनवाएंगे।
ये कितने अच्छे आज आप, ये आज बहुत अच्छे हो रहे हैं, सारी बातें मान रहे हैं मेरी, आज मेरी सारी बातें मान रहे हैं ये।
क्या मतलब आज मैं अच्छा हो रहा हूँ?
ये देखें
चलें उनसे बात करते हैं जी। सुनाइए जी, कैसे शौक हुआ स्केचिंग का? मामा की तरफ से था कि अच्छा बना रही हो बेटे, बनाओ बनाओ, या किसी टीचर ने आपको कहा, या खुद से बस आपने बनाना शुरू कर दिया और कहा कि मैं तो अच्छा बना लेती हूँ?
नहीं, वो असल में मैंने जब यूट्यूब यूज़ करना शुरू किया तब मैंने वीडियोस देखी जिसमें लोग काफ़ी रियलिस्टिक स्केचेस बनाते, तो मुझे उधर से शौक़ आया कि even I would like to do this, मैं इसमें पार्टिसिपेट करना चाहती हूँ और ट्राई करना करना चाहती हूँ। उधर से मेरा वो शुरू हुआ।
ओके।
ज़रीश, कितना टाइम लगता है स्केच बनाने में, कितना, या डिपेंड करता है कि स्केच किसका है?
वैसे डिपेंड ही करता है, मतलब if you are talking full size portrait तो कम अज़ कम भी मुझे उसमें थ्री टू फोर आवर्स लग ही जाएंगे non stop, non stop.
Three to four hours. तो अगर आपको प्रॉपर उसको आ, उसकी डिटेलिंग में जाना है तो इतनी रिक्वायरमेंट होती है।
जी,
और अगर हम आपसे कहें, हम सेशन के साथ साथ यानी गपशप के साथ साथ एक टास्क भी दे दें आपको कि साथ साथ गपशप होगी और सबीन का आपने स्केच करना है, तो ईजी फॉर you?
या पीस ऑफ केक।
ओह होए, पीस of cake.
ओके, ओ my God,
आप बिल्कुल स्टार्ट भी करें ज़रा, जब तक हम लोगों से कहते हैं, बल्कि नाजरीन से कहते हैं कि आप हमें कॉल कीजिए।
चले
जो आज हमने सुबह सवाल किया था ना आपसे कि बारिश का जब मौसम होता है, इतना सुहाना, इतना प्यारा खूबसूरत मौसम होता है, तो सबसे पहला ख्याल दिल में क्या आता है? हमारी वाली बात नहीं करनी पकौड़ों समोसों वाली, आज वैसे हमने नहीं की, वो कल की थी, फिर हमने खाए भी थे पकौड़े समोसे।
हमने खाए भी थे पकौड़े समोसे।
यस, लेकिन आपने बताना है कि कौन सा गाना आप गुनगुनाते हैं जब तक ज़रीश जो है वो स्केच स्टार्ट कर रही हैं।
एग्जैक्टली, बिल्कुल जी। ज़रीश जो है वो अपनी स्केचिंग स्टार्ट करी हैं साथ साथ, लेकिन साथ साथ आप हमें ज़रूर बताएं, और जैसे कि हमने प्रोग्राम के शुरू में कहा था कि आपने ये ज़रूर बताना है कि गाना शुएब से एक फरमाइश आपने करनी है ताकि वो हमें गाना गा के बताएं। पहले इन्होंने कोटा पूरा करने की कोशिश की कि चलें खैर है कोई नहीं, वो गाना पढ़ा था उन्होंने, वो गाना गाया नहीं था, तो आपने गवाना है इनसे गाना।
हम्म इतनी अच्छी कोशिश की मैंने। नहीं, वो गाना ऐसे ही है, वो गाना ऐसे ही है,
अच्छा कैसा, तो दोबारा बताएं ज़रा,
हम क्वेटा का पठान है ना मेरा शेर खान है, वो ऐसे था ना, बार बार ना करें, लोगों ने मुझे कहना है।
पूरा गाएं, क्या कर रहे हैं?
नहीं नहीं नहीं, ये जो कॉल करेंगे वो हमसे बताएं, फरमाइश करेंगे कि हमारी बेसुरी आवाज़ में अगर आप सुनना चाहते हैं, अगर आपने आखिरी फैसला कर ही लिया है,
<laughs> कोई ना, हमारी नहीं इनकी, बेसुरी नहीं सुरीली, मेरी मेरी बेसुरी है इसलिए मैं कभी नहीं गाऊंगी।
आप कहती हैं तो मान लेते हैं, वैसे है नहीं है, है नहीं है, बिल्कुल नहीं है।
मुझसे किसी ने कोई रिक्वेस्ट नहीं करनी, ऐसी रिक्वेस्ट यहाँ पे आज का टास्क है।
आप सबीन से पूछ सकते हैं, सबीन ने आखिरी बार किचन में क्या बनाया।
ठीक है, डन।
आप सबीन से पूछ सकते हैं कि शेर कौन सा पसंद है उनको, बब्बर शेर के या शेर, ये शुगल मेरा घर है ना।
ऐसा ही है बिल्कुल जी।
अच्छा ज़रीश, मुझे मैं ज़रूर पूछूंगा आपसे, सिर्फ पेंसिल सिर्फ पेंसिल की स्केचिंग स्केच करती हैं या कलर्स पे भी खेलती हैं?
कलर्स भी करती हूँ लेकिन काफ़ी कम मैं करती हूँ। मेरा जो स्ट्रॉन्ग हैंड है वो ज़्यादातर स्केचिंग पर है, कलरलेस पेंसिल।
अच्छा
ओके चले, एक कॉलर भी है, मामून रशीद फ्रॉम क्वेटा।
चलें जी,
देखें जी क्वेटा की बात की, क्वेटा से कॉलर भी आ गए। मामून गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप?
बिल्कुल
हेलो, कैसे हो ब्रो?
अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक, आप सुनाएं?
अल्लाह का करम है ब्रो। ये मेरा आपसे एक सवाल है सर,
ब्रो। <laughs>
जी जी प्लीज़ पूछिए।
आप अपनी आवाज़ में एक गाना सुनाए
कौन सा गाना सुनाए?
जब आप गा रहे थे क्वेटा का पठाने।
वैसे हाँ सही बात है,
ये वैसे आपको सुनाना चाहिए। एक काम करें, थोड़ा सा आप सुनाएं, थोड़ा सा मैं सुनाता हूँ फिर।
ठीक है डन, आप सुनाएं जी।
आवाज़ मेरी आवाज़ इतनी गंदी है, मैं कैसे सुनाऊँ सर आपको?
देखें मेरे से तो अच्छी है आपकी आवाज़ ब्रो।
अच्छा हम सुन सकते हैं, हम सुन सकते हैं, हम डील करते हैं, हम बिल्कुल बिल्कुल कोई बुरा कमेंट नहीं करेंगे, आप गाना गाएं,
हाँ
नहीं नहीं, मेरी आवाज़ सही नहीं है, आप सुनाए। मैं मैं इसीलिए आया था कि आपको कॉल करूँ, आपकी आवाज़ सुनूँ।
देखिए आवाज़ तो आपने सुन ली है, अब आप इंसिस्ट कर रहे हैं, ये तीसरी बार हो जाएगा आज के शो में वो गाना, वरना
कोई बात नहीं, इसमें ऐसी क्या बात है।
आखिरी फैसला है।
अब ये अब प्रॉमिस तो पूरा करना होता है, हमने प्रॉमिस किया था।
अच्छा क्या था?
हाँ क्वेटा का पठान, वो कुछ आप कह रहे थे,
ऐसी था ना, हम क्वेटा का पठान है ना मेरा शेर खान है, वल्ले मेरा दिल धड़कता है जब देखी तेरी आंखें जाना, वल्ला रानी तू पटानी हमको टेक शानी एवरीबॉडी। बस इससे ज़्यादा नहीं गाऊंगा।
बहुत अच्छा था।
मुस्कान इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन कर रही हैं। मामून ने तो फरमाइश की थी।
हाँ
मुस्कान गुड मॉर्निंग, फरमाइश नहीं करनी आपने।
अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग।
वालेकुम अस्सलाम, गुड मॉर्निंग, कैसी हैं आप?
मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप लोग कैसे हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह। मुस्कान, जब मौसम इतना सुहाना होता है तो दिल क्या करता है, क्या गुनगुनाने का दिल करता है आपका?
आ, मेरा ना एक गाना है जो कि मैं जब भी बारिश होती है तो वो मैं हमेशा आ, बस मैं बारिश में चल रही होती हूँ, लाइक I roam around, और मैं वो गाना सुनती हूँ।
ओके okay ओके, सुनाए
या बल्कि मैं सुनती भी नहीं हूँ,
अच्छा सुनाए जी।
सुनाए जी हमारे सारे नाजरीन को आज वो गाना।
मेरे जहन में आता है। नहीं, मैं वो गाना नहीं गा सकती, I have such a bad voice, सच में।
नहीं मुस्कान आप गाती हैं, आपने खुद कहा अभी।
देखिए आप कहती हैं
नहीं नहीं, मतलब वो मेरे जहन में आता है, वो मेरे दिल में आता है बस वो गाना।
अच्छा चले, जहन में दिल में अब जुबान पे आ जाए तो बहुत अच्छा हो जाएगा, ज़रा सुनाए ना आज हमें।
वो आप लोगों ने सुना भी होगा, अलग आसमान। मेरी वाकई बहुत गंदी आवाज़ है। आप लोगों के शो, आपके जो व्यूअर्स हैं ना, वो शो छोड़ के चले जाएंगे।
कोई बात नहीं, खैर है, हम सुनेंगे, हम सुनेंगे।
नहीं नहीं don't worry, इंशाल्लाह नहीं जाएंगे, हमारे साथ लोग जुड़ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह।
आई में बहुत गंदी आवाज़ है।
अच्छा गाना कौन सा है ये बताएं।
uh, अलग आसमां है by Anuv Jain.
Okay तो मुझे भी नहीं आता फिर।
He's an Indian, he's an Indian singer basically, but I
ये हमें भी नहीं आता। अच्छा अच्छा
Okay okay,
listen to him because वो उसकी because you know uh, these musics and everything don't have the boundaries. So I just respect that artist so much कि वो मेरे जहन में चल रहा होता है।
अच्छा ठीक है जी, ठीक है Muskan, thank you so much, बहुत शुक्रिया। एक और कॉल है, मोहम्मद सुहेल हैं जी मुल्तान से, उनसे बात करते हैं जी।
हम्म यस,
अस्सलाम वालेकुम
अस्सलाम वालेकुम।
जी सुहेल, गाना गाएंगे, सुनाएंगे या फरमाइश करेंगे?
पहले वाली ऑप्शन।
सोहेल गुम हो गए। सोहेल साहब,
गाना गाने जाना नहीं था, इधर ही गाना गाना था।
उन्हें लगता है आखिरी ऑप्शन सुनी नहीं थी, है ना?
मुस्कान साथ मौजूद है हम। अच्छा, मुस्कान तो ज़ाहिर पहले साथ थी हमारे, और अभी इसके साथ साथ सोहेल साहब आए थे, लेकिन मेरा ख्याल जैसे हमने कहा ना कि गाना गाएं तो वो भाई चले गए हैं, रियाज करने गए होंगे शायद।
चले गए जी, लेकिन ज़रीश हमारे साथ हैं। हाँ, देखते हैं ज़रीश कहाँ तक पहुँची है। अच्छा जी ज़रीश, कैसा जा रहा है? मुश्किल टास्क है हमने दे दिया या पीस ऑफ केक ही अभी भी?
अभी भी इजी है। असल में <clears throat> बालों को रियलिस्टिक बनाने का अक्सर ये वो होता है मसला कि स्ट्रैंड्स बनाना।
हम्म
okay.
अगर स्ट्रैंड्स ठीक आप ना बनाओ तो वो अक्सर ऐसे लगेगा कि बस है।
तो अच्छा, एक बाल अगर ख़राब हो जाए तो पूरी लुक आपकी चेंज हो जाती है, मतलब फीचर स्केचिंग के लिहाज से।
एक बाल नहीं, मतलब <clears throat> अगर आप उसका स्ट्रक्चर सही से ना बनाओ, ज़्यादा
ओके
ओके,
रियलिस्टिक, ज़्यादा थिक भी ना हो, ज़्यादा थिन भी ना हो, या ज़्यादा शार्प भी ना हो।
ठीक है, हमारी बातों से डिस्ट्रैक्ट तो नहीं हो रही, इन in short disturb तो नहीं हो रही?
No no not
हम चुप तो रह नहीं सकते अब, लेकिन चले।
लेकिन ये अच्छा, वैसे जितना बना है अभी अगर वो भी साथ साथ दिखाएं,
<laughs> लेकिन ज़रीश मैं यहाँ से देख रही हूँ अभी हम आ, हाँ वैसे थोड़ा थोड़ा सा वेट ना करें, एक कॉल लेते हैं उसके बाद ज़रा देखते हैं ताकि थोड़ी सी फिनिशिंग आ जाए।
वेट कर लेते हैं, चलें ठीक है ठीक है ओके। तो नजफ ने हमें कॉल किया। नजफ गुड मॉर्निंग, कैसी हैं आप?
मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। नजफ, जब मौसम सुहाना होता है तो क्या दिल दीवाना होता है?
What?
जी बिल्कुल होता है।
और क्या गुनगुनाने का दिल करता है?
सॉन्ग सुनाऊं?
बिल्कुल सुनाए, बिल्कुल सुनाए।
ज़रूर ज़रूर।
बारिशों के मौसम में जब भी बादल आते हैं, बारिश होने लगती है, तुम याद आते हो, तुम याद बहुत आते हो।
क्या बात है, जबरदस्त जी, जबरदस्त, प्यारी आवाज़ है।
अरे वाह, ज़बरदस्त जी, एग्जैक्टली। और सजाद अली का गाना, और सुबह जो आप मेरे से पूछ रहे थे वो ये गाना भी आता है माइंड में अक्सर, मतलब सुबह, क्योंकि अब बारिश के लिहाज से गुनगुना मैं नहीं सकती, पानी पी लेती हूँ लेकिन <laughs>
हाँ, गुनगुना देना फिर आप भी आज। मेरी कोई बात नहीं मानती सबीन, आप कहता रह जाता हूँ।
अच्छा चलिए, आज आप बात मान रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। ज़रीश का स्केच दिखा दें अगर हम तब तक।
आई I wish I wish कि हम थोड़ा सा दिखा दें कि कितना बन चुका है जनाब ये। चलें जी ज़रीश, थोड़ा सा दिखाएं कि कितना, कहाँ पे पहुँचे हम।
um, अभी तो I am still stuck on the eyes.
Okay, तो हम ऐसे करके दिखा सकते हैं एक दफ़ा, अगर आप चार्ट दिखाएं हमें
Okay
Yeah of course.
कैमरे की तरफ। ये है जी आपका कैमरा बिल्कुल सामने वाला।
okay, there you go जी। अभी सबीन अंडर कंस्ट्रक्शन है, लेकिन बहुत प्यारी भाई
अरे वाह, हाँ, लेकिन मेरी आंखें स्वेल, अच्छा वो एक अभी बनी नहीं है शायद इसलिए। ज़बरदस्त, क्या आपने फेस कट बनाया है, ऐसी ज़बरदस्त jaw line, I wish I had.
है भाई है।
<laughs> लेकिन क्या बात है।
आप प्लीज़ कंटिन्यू करें इसको और हम साथ साथ बातें भी करें। ज़रीश, ज़रूर जानना भी चाहेंगे आपसे कि किस किस प्लेयर को आप दे चुकी हैं तोहफ़ा के तौर पर स्केच?
um, अभी तो as since it's my start, अभी तो सिर्फ शादाब को दिया है मैंने स्केच।
शायद आपको दिया वैसे, और बनाया किस किस आपने? हमने देखा बाबर आजम का भी आपने स्केच बनाया, और किसका बनाया है?
मैंने uh, अभी तो शादाब का बनाया है, बाबर का बनाया है और नसीम शाह का भी बनाया है।
ओके, और जब आपने गिफ्ट दिया शादाब को तो रिस्पॉन्स क्या था?
Um, उनको काफ़ी अच्छा लगा और uh, उसमें मैंने अपना नाम लिखा हुआ था ज़रिश
हम्म
ओके ओके
नियाज़ी, तो he noticed that we're from the same village
हम्म
right, अच्छा,
Mianwali,
अच्छा जी। हम्म स्क्रीन पर भी हम
ओके,
and he was.
दिखा रहे हैं इस वक्त मनाजिर और क्या इन्होंने स्केच इन्होंने किया। वैसे बहुत अच्छी बात है कि जिस तरह से प्रेजेंट करते हुए ये स्केच था, लेकिन कितने प्यार से उन्होंने इसको रिसीव भी किया है ना।
यस, माशाल्लाह जी, ज़बरदस्त हमारे कप्तान। और देखें उनका कितना प्यारा जेस्चर भी। आप इसे कंटिन्यू करें जी। हम एक ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं। ब्रेक से जब वापस आएंगे हमारे सेगमेंट्स भी जारी रहेंगे और ये काम भी जारी रहेगा, जो कि अभी मैं ये नहीं कहता आखिरी मरहले में दाखिल हो रहा है, वक्त लगता है, जिस तरह उन्होंने कहा ना घंटों लगते हैं, लेकिन वो बड़ा जल्दी में तेज़ी तेज़ी से कर रही हैं कि काम तो मुकम्मल आज करना ही है। ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं, साथ रहिए। Welcome back after the break. कुछ अदालती और सियासी माहौल की बात कर लेते हैं। इस्लामाबाद के सेशन कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ तोशाखाना केस में वारंट गिरफ्तारी बहाल कर दी और उनकी कानूनी मुश्किलात मुसलसल बढ़ रही हैं और रही हैं और इस वक्त लगभग अस्सी मुकदमात का सामना वो कर रहे हैं। ज़मान पार्क में उनकी गिरफ्तारी के लिए नाकाम पुलिस ऑपरेशन के बाद अब इमरान खान ने खुद को अठारह मार्च को अदालत में पेश होने का ऐलान किया, मगर पंजाब के अबूरी वज़ीर इत्तलाआत आमिर मीर साहब ने बयान दिया और उनकी सियासी मुश्किलात में इजाफा कर दिया है। वो कहते हैं कि इमरान खान की गिरफ्तारी के दौरान यानी ऑपरेशन के दौरान ज़मान पार्क में शिद्दत पसंद तंजीम तहरीक निफाज़ शरीयत मोहम्मदी के अरकान की मौजूदगी का इंकशाफ हुआ है, जिसमें मौलाना सूफ़ी मोहम्मद का एक करीबी साथी भी शामिल है। इस ऑपरेशन के दौरान पार्टी के अंदर भी कुछ इख्तलाफ राय की खबरें सामने आ रही हैं। इसका इजहार यास्मीन राशिद साहिबा की ऑडियो लीक, मुबैना ऑडियो लीक में भी सामने आया है। लेकिन इसके साथ साथ इमरान खान साहब अपनी गिरफ्तारी को लेकर सभी ने कहते हैं कि वो किसी खास प्लान का हिस्सा है।
इन्हीं तमाम मामलात पे बात करने के लिए हमने आज प्रोग्राम में दावत दी है पी टी आई के सीनियर रहनुमा इफ्तिखार दुरानी साहब को। इफ्तिखार साहब, सबसे पहले तो हम यही आपसे जानना चाहेंगे, खान साहब कहते हैं कि उनके उनकी जो गिरफ्तारी है वो लंदन प्लान का हिस्सा है, लेकिन वहीं पर जब मेहर बुखारी ने असद उमर साहब से पूछा कि लंदन प्लान क्या है तो असद उमर साहब लाइन निकले निकले। तो ज़रा आप हमें बताइएगा कि लंदन प्लान आखिर है भी या नहीं है?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल, लंदन प्लान मौजूद है और लंदन प्लान वो ख़ास मकासद हैं जो कि मरियम बीबी लंदन से लेके आई हैं और मुख्तलिफ मुलाकातें होती रही हैं और ये एक हकीकत है, मुसलमान हकीकत है जिसमें इमरान खान को सियासत से बाहर करने की बात की जा रही है, माइनस वन की बात की जा रही है। लेवल प्लेइंग फील्ड जो मरियम नवाज हर जलसे में बोल रही होती है वो क्या है? वो लंदन प्लान का हिस्सा है। और ये तो हर बंदा, हर बशर को पाकिस्तान में पता है कि लंदन प्लान क्या है। लंदन प्लान में
यानी सर, ये जो लंदन प्लान की बात फिर आप करें कि फिर तमाम रहनुमाओं को मालूम है लंदन प्लान का?
जी सबको, पूरे पाकिस्तान को तो खुद आके जलसों में बोल रही है लंदन प्लान क्या है कि जी
तो असद उमर साहब लाइल्म क्यों है सर, फिर वो इस पर बात क्यों नहीं करते? सीनियर रहनुमा है वो भी।
ये तो सवाल उनसे पूछी गई, उन्होंने क्यों नहीं बात की, मैं तो अपनी बता रहा हूँ।
यानी आप कहते हैं कि लंदन प्लान है, तमाम रहनुमाओं को पता है, और आप कहते हैं कि सबको पता है। बिल्कुल ठीक है पॉइंट ठीक है।
पूरे पाकिस्तान को पता है।
ए, एक और मामला सर, अब एक और मामला चूंकि सामने आ चुका है, आमिर मीर साहब का बयान सर, उससे भी सियासी मुश्किलात में इजाफा होता हमें नजर आ रहा है। वो कहते हैं कि गिरफ्तारी का जो ऑपरेशन है इसके दौरान ये देखा गया कि शिद्दत पसंद तंजीम तहरीक नफाज शरीयत मोहम्मदी के जो कुछ लोग हैं वो वहाँ पर हैं। इस हवाले से आपके पास भी कुछ इत्तलात हैं सर?
मेरा ख्याल है आमिर मीर साहब को जो है बड़ा ओहदा दे दिया गया उनकी हैसियत से। ये एक इंतहाई कंडेमेबल स्टेटमेंट है उनकी जो वो कल दे चुके हैं, और मैंने ट्वीट भी इस पे किया है। देखिए वहाँ पे चार पाँच हजार लोग हैं और आप किसी की स्क्रूटनी नहीं कर सकते, ओरिजिनल है फेक है, वो है भी हैं या नहीं है। वहाँ पे कौन लोग मौजूद हैं? रेडी वाला, पान वाला, रिक्शे वाला, टांगे वाला, P H D, doctor, engineer, scientist, हर बंदा मौजूद है। क्रॉस सेक्शन ऑफ सोसाइटी मौजूद है, वो पाकिस्तानी है सारे। अभी जब आप ये देख रहे हैं कि क्रॉस सेक्शन ऑफ सोसाइटी जो कि मेरा आईनी हक है, राइट टू असेंबली जो है यानी इकट्ठा होने का हक मुझे आईन ने दिया हुआ है, एक सौ चवालीस दफ़ा जो है लाहौर हाई कोर्ट ने हटाया हुआ है, तो तमाम लोग जो कि मुहज़्ज़ब शहरी हैं वहाँ पे इकट्ठे हुए इमरान खान के लिए। अभी ऐसा बेहुदा इल्ज़ाम लगाना और स्टेटमेंट देना, और स्पेशली ये जो उसने उन्होंने स्टेटमेंट तफरका पैदा करने के लिए, ये बड़ी कंडेमेबल स्टेटमेंट है। इतनी
इफ्तिखार साहब, दो रोज़ कबल जो ज़मान पार्क में हुआ, कारकुनान की तरफ से मुज़ाहमत की गई, आपकी नज़र में वो सही था या गलत था?
देखिए ये बड़ा सीरियस इशू है क्योंकि ये सिटीजन राइट्स का इशू है। मैंने कल अपने अकाउंट से एक ट्वीट की थी, अमेरिकन वीडियो जो है वो जो अपने राइट्स पे ना वो पुलिस वाले को जवाब दे रहा होता है। हमें राइट टू असेंबली कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया हुआ है, हम सारे के सारे पुरअमन शहरी थे। आप आए हैं एक अदालती हुक्म जो है इम्प्लीमेंट कराने के लिए, और आपको हमारे लीडर्स ने बता भी दिया कि हाँ जी रिसीव, हमने बता दिया कि एड्रेस जमान पार्क का नहीं है, ये बनी गाला के आप इम्प्लीमेंट करें। ये प्रोसीजरल ऑर्डर है कोर्ट का। अभी मेरा जैसा शख्स वहां मौजूद है और मेरे पर पुलिस धावा बोल दे, मैंने सारी जिंदगी मेहनत की और मैं मिडिल क्लास का बंदा हूँ, मेरे पर जुल्म और तशद्दुद होगा तो मैं कहाँ जाऊंगा, मुझे बताएं। ये सवाल आपसे भी है। कल आप
सर, लेकिन लेकिन अगर अगर पुलिस जाती है और अदालती हुक्म पर जाती है और गिरफ्तार करने जाती है तो ऐसे में जो भी कारकुनान वहां पर मौजूद हैं उनकी मज़ाहमत, क्या ये दुरुस्त तर्ज़ अमल है सर?
नहीं नहीं, देखिए मज़ाहमत कोई नहीं हुई। आप वीडियो फुटेज उठाएं, वो आए हैं वहां पे, हमारे लीडरान ने उनको बताया। अभी ये बड़ा फाइन लाइन है, आप इसको समझें, ये सिटीजन राइट्स के इशू है। जब तक हम देखें ना, हम कोई ब्रिटिश कॉलोनी नहीं है, हमारा एक आईन है और हमें सबको आज़ादी है उस आईन पे अमल करने के लिए। ये आप जैसे जो हमारे अब कमिंग जो यंग जो जर्नलिस्ट हैं माशाल्लाह से और एनर्जेटिक हैं, आप लोगों ने खड़ा होना है उस पॉइंट पे। इफ्तिखार दुरानी और शोएब के हकूक की जंग है ये कि जब शोएब को जब पिटाई होगी बगैर वजह के तो वो कहीं तो जाएगा ना। पुलिस को ये अथॉरिटी नहीं है कि वो शोएब पे चढ़ दौड़े, उसका ये अथॉरिटी नहीं है कि मैं अदालती हुक्म में कहीं नहीं लिखा हुआ कि आपने जाके किसी के ऊपर चढ़ दौड़ना है और वहां पे जुल्म तशद्दुद करना है। अदालत का तरीक़ाकार ये है शोएब, इस मुल्क में बड़ा सिंपल से तरीक़ाकार है, ऐसे कई ऑर्डर आते हैं, लोग पाँच सौ रुपये रिश्वत दे के रोजाना के हिसाब से डील हो रहा था।
जी।
ये पाकिस्तान की तारीख का वाहिद इम्प्लीमेंटेशन ऑर्डर है जिसमें पाँच हजार बंदा गया निहत्थे शहरियों पर जुल्म करने के लिए। ये बड़े दुख और अफसोस के मुकाम है।
और अब अदालत ने इसमें रिलीफ भी दिया आपको, अभी वो ऑपरेशन से रोक भी दिया गया, कल भी रोका गया, पर तौसी भी दी गई।
और मुकदमे
बिल्कुल ठीक पॉइंट आ गया सर आपका।
मैं मैं
एक एक सिर्फ बात और जानना चाहता हूँ सर आपसे कि इमरान खान साहब के बयानात की जब हम बात करते हैं सर, तो इस वक्त एक और बयान भी उनका है और वो कहते हैं कि मुल्क की तरक्की के लिए किसी से बात करने के लिए तैयार हैं, लचक है उनके बयान में। अब इससे क्या मतलब लें सर हम? क्या कोई डील हो रही है, कोई बात हो रही है, कोई मिल बैठ कर चीज़ें तय हो रही हैं कि अब ईद के बाद यानी रमज़ान के बाद इलेक्शन, उससे पहले रूटीन का माहौल, इंतखाबी मुहिम?
देखिए जी, हम तो चाह रहे हैं दस अप्रैल से कि जी मुल्क इंतखाबात की तरफ जाए। वाहिद हल यही है।
अच्छा,
जब उस वक्त इंतखाबात जब अनाउंस किए गए तो उसका मकसद यही था कि आपकी एक लेजिट फेयर फ्री गवर्नमेंट आ जाए जिस जो फैसले कर सके। अभी यहाँ पे जो है, जो अगर आप मुल्क की मईशत देख लें, वो दिन ब दिन गरीब का जीना मुश्किल हो गया है। यहाँ पे सारा दिन इमरान खान इमरान खान इमरान खान, कोई बंदा ये बात नहीं कर रहा कि इस्लामाबाद के चौराहों पे।
खान साहब बात करने के लिए तैयार हैं तमाम स्टेक होल्डर से सर?
देखिए, हमने तो पहले भी पहले दिन ही कह दिया था इलेक्शन अनाउंस करें, हमारे बात करने के लिए तैयार हैं। उसमें कुछ दो लड़ाई नहीं, बात क्यों नहीं करेंगे?
अच्छा
बात तो हम शुरू से कर रहे हैं। इशू ये है
बस ए, एक जुमला, अठारह को खान साहब पेश हो रहे हैं सर?
जी जी देखें, तीन नवंबर से ले इससे पहले जब कातिलाना हमला नहीं हुआ, इमरान खान हर जगह अपेयर हुए। जब कातिलाना हमला हो गया, एक बंदा बाल बाल बच गया है, वो लीडर है हमारा, उसकी सिक्योरिटी कंसर्न है।
जी,
ये सब।
सिक्योरिटी कंसर्न है इसलिए पेश नहीं हुए।
ठीक है जी, ठीक है इफ्तिखार साहब, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ मौजूद थे। आ, ये मामला हम सबके सामने है, देखते हैं अठारह को पेश होते हैं या नहीं होते। अब चलते हैं एक ब्रेक की जानिब, ब्रेक से वापस आएंगे तो आपके लिए प्रोग्राम में और बहुत कुछ है।
Welcome back after the break. और अब ज़रा हमें बढ़ना है आगे अपने अगले मौजू की जानिब। क्या हुआ?
उससे पहले एक और चीज़, बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं कि जो हमारी ये टेबल पे केटल है इसको बहुत पसंद किया जा रहा है, इसका कलर और जितनी खूबसूरती से इसको डिज़ाइन किया गया है, ये देखिए जी, इतनी प्यारी हमारी आर्ट वर्क है इसके ऊपर, कितना प्यारा लग रहा है ये, है ना, माशाल्लाह।
अच्छा, माशाअल्लाह, आर्ट वर्क है ना इसके ऊपर भी जी, आर्ट वर्क है, तो इसीलिए मैं माशाअल्लाह कहना चाहिए जी। देखिए नज़र लग सकती है ना, इतना प्यारा किसी का आर्ट है ये।
बिल्कुल ऐसा ही है। तो नज़र नज़र की बात हम करें, वाकई नज़र लग सकती है कि नहीं लग सकती, तो नज़र के हवाले से बात करेंगे। जैसे प्रोग्राम के शुरू में भी हमने बात की कि आखिर क्या सिम्टम्स होते हैं जिससे ये पता चलता है कि नज़र वाकई लगी है या नहीं लगी।
सिम्टम्स, ओए होए,
क्या आपकी वो अपनी गलती होती है या फिर नज़र लगाने का या नज़र लगने का कसूर होता है। स्कॉलर राजा ज़िया साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी।
वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह।
तो सबसे पहले सिम्टम्स से शुरू करते हैं। नज़र के क्या सिम्टम्स होते हैं? बाज़ औक़ात ये होता है कि हमारी अपनी भी कुछ कोताहियाँ होती हैं, कुछ गलतियाँ होती हैं और हम कह देते हैं अच्छा ये हमें नज़र लगी है। कैसे पता लगाया जाए कि वाकई नज़र लगी है कि नहीं?
बहुत अच्छा सवाल आपने किया। असल में इसमें कन्फ्यूजन ये होती है कि कुछ लोग ऐसे हैं जो एक एक्सट्रीम पे और एक दूसरे एक्सट्रीम पे। एक एक्सट्रीम ये है कि कुछ भी लाइफ में हो जाए कहते हैं कि नज़र लग गई, नज़र लग गई, नज़र लग गई, और कुछ वो हैं जो कहते हैं नहीं नज़र होती नहीं है, ये एक सुपरस्टिशन है और ऐसे। तो असल में राह जो है ना वो हमारी बीच की राय कि नज़र बद होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अल ऐन हक़, कि कि जो ईवल आई है या जो बुरी नज़र है वो हक है, वो होती है और उसके बहरहाल असरात भी होते हैं।
ठीक है।
लेकिन उसके जो सिम्टम्स जो आपने बात की ना, वो सिम्टम्स ये हैं कि अचानक से कुछ हो जाता है, यानी कि एक इंसान अच्छा भला एक लाइफ गुजार रहा है, एक सर्टन लेवल ऑफ कुछ क्वालिटीज़ उसके पास ऐसी हैं और उसको अचानक से कुछ होता है। फॉर एग्जांपल उसमें जो एक हदीस हमारे सामने आती है कि एक जो एक सहाबी गुसल जो है ना ले रहे थे और एक और वहाँ से गुजरे, उन्होंने उनको अप्रिशिएट किया, उनकी स्किन को, उनकी फ़िज़ीक को, तो वो उसी वक्त धड़ाम से पानी में गिर गए और फिर उनको उठाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब पेश किया तो आपने ये बात इरशाद फरमाई कि किसने अपने भाई को कत्ल करने की कोशिश की है। तो साहबा ने कहा या रसूलुल्लाह, कसत मतलब कत्ल का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, कत्ल तो किसी ने भी नहीं किया, वो तो बस नहा रहे थे और गिर गए। तो फिर आपने कहा किसी ने कुछ कहा, तो बताया गया हाँ एक सहाबी वहाँ से गुजरे थे, उन्होंने तारीफ़ की थी। तो फिर उन्होंने उनको बुलाया तो पूछा कि तुम जब किसी अच्छी चीज़ को देखते हो तो तुम अल्लाह को बीच में क्यों नहीं लेकर आते, यानी अगर तुम कह देते अल्लाहुम्मा बारिक लहू, यानी मर्द के केस में, या अल्लाहुम्मा बारिक लहा औरत के केस में, तुम्हें कह देना चाहिए था, तो अल्लाह की बरकत की जब तुम दुआ कर लेते तो फिर वो ये मामला उसके साथ ना होता। तो फिर आपने उन सहाबी का गुसल का पानी मंगवाया जो जिन सहाबी की नज़र लगी थी, और उनके गुसल का पानी मंगवाया और फिर वो इन दूसरे सहाबी के ऊपर उंडेला, तो फिर उनको उससे शिफा मिली।
हम्म अच्छा।
हाँ जी, तो ये बेसिकली उसका जो रिज़ल्ट है ना वो बड़ा सडन होता है और आप देखते हो कि बिल्कुल सब चीज़ ठीक जा रही हैं, एवरीथिंग is smooth, सब कुछ, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, अचानक से things turn upside down, तो आप कहते हो कि अच्छा ये फिर कोई बुरी नज़र लग गई है बेचारे को, क्योंकि इतना अच्छा जा रहा था, ग्राफ इतना ऊपर जा रहा था, एकदम से कैसे इसके अंदर डिप कैसे आ गया।
हम्म okay. हम्म जिसमें आपको खुद भी यकीन हो कि आपकी तरफ से कोई गलती नहीं है, लेकिन वो चीज़ अचानक होगी तो नज़र।
हाँ एग्जैक्टली, मतलब आपकी तरफ से कोई कोताही समझ में नहीं आ रही।
हाँ, अब बुरी नज़र का तोड़ क्या है, किस तरह से इससे निजात हासिल की जा सकती है? अमूमन हम थोड़ा सा इस वक्त जो नाज़रीन हमें देख रहे हैं उनसे हम ज़रा रिलेट करते हैं कि किस तरह से घर में जिस तरह से चीनी फेरी जाती है, मिर्चों का इस्तेमाल किया जाता है, या और बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हम देखते आ रहे हैं कि नानी दादी बहुत सारे इस तरह से हमें सिखाया है, तो ये हमारे जो ट्रेडिशंस चलते आ रहे हैं, किस हद तक ये चीज़ें ठीक हैं?
जी सही, जी जी सही। देखिए इसमें ये उससे भी ज़्यादा अहम सवाल है जो आपने पहले किया था, क्योंकि इसमें ना बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो रही हैं जो जिनका कोई ताल्लुक़ हमारे दीन से नहीं है, और ये जानना बहुत ज़रूरी है कि कौन से काम करने वाले हैं और कौन से नहीं करने वाले जिनका कोई फ़ायदा नहीं है। अब ये जिस तरह आपने कहा ना कि चीनी फेर देना, नमक ढेल देना, चावल डाल देना, इसी तरह से कोई इस तरह की जो सुपर मिर्चें जला देना, ये सारी सुपरस्टिशियस चीज़ें हैं, इनका ताल्लुक़ दीन से नहीं है।
मिर्चें जलाना।
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीका बताया हुआ है वो यानी एक है उसका प्रिवेंटिव चीज़ है कि आप सुबह शाम के अज़कार अपने पूरे रखते हैं, आप रात को आयतुल कुर्सी पढ़ते हैं, कुल अल्लाह अहद, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु
हम्म
सही।
बिरब्बिन नास पढ़ के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना तरीका ये था कि आप पढ़ते, हाथों के ऊपर ब्लो करते, और ब्लो करने से मुराद यानी ऐसे करके ब्लो करना नहीं है, इस तरह करके ब्लो करते थे, यानी it's a spitting gesture but you are not really spitting, आप बेसिकली फूक रहे हो, ठीक है।
अच्छा। हम्म
तो इस तरह थो थो करके करके अपने पूरे जिस्म पर हाथ रब करते थे, जहाँ तक आपका हाथ पहुँचता एक दफ़ा करते, फिर सेकंड टाइम करते, फिर थर्ड टाइम करते, और ये आपकी एक रोज़ का मामूल था।
और क्या पढ़ना है?
कुल अल्लाह अहद, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, ठीक है।
ठीक है।
तो ये तीन कुल पढ़ के हाथों पर ब्लो किया एक दफ़ा, हाँ जिस्म पे हाथ फेरा, फिर एक दोबारा से यही काम किया, फिर तीसरी दफ़ा किया।
और पूरे जिस्म पे आपने हाथ फेर लिया।
तो ये सैयदा आयशा फरमाती हैं कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने यानी अपनी बीमारी की हालत में भी थे और इतने बीमार हो चुके थे कि आपके लिए हिलना पॉसिबल नहीं था, तो आप कहती हैं कि मैं उन्हीं के हाथ लेती, उन पर दम करती और उन्हीं के हाथ उनके ऊपर रब करती, क्योंकि उनके हाथ मेरे हाथों से ज़्यादा बाबरकत हैं, इसलिए,
हम्म
बेशक
ओके, सही।
वरना वो ख़ुद भी कर सकती थी। तो इससे पता चला कि ये उसका क्योर है। इसके अलावा बहुत सारे अज़कार हैं, जैसे कि सुबह शाम के जो अज़कार में मिल जाते हैं। एक है औज़ु बिकलिमातिल्लाहि तामाति मिन शर्रि मा खलक, ये नबी की ऑथेंटिक हदीस में ये वाला जो है ना वजीफ़ा मौजूद है।
जी।
एक और है औज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा मिन कुल्ली शैतान व हामा व मिन कुल्ली ऐन लामा, ये भी बिल्कुल मसनून अज़कार में मिल जाता है। अगर आप सुबह के टाइम तीन तीन दफ़ा पढ़ लें, मगरिब के टाइम पे तीन दफ़ा पढ़ लें, तो इंशाअल्लाह रहमान कोई भी ऐसी बुरी नज़र आप पे अफेक्ट नहीं करेगी।
कोई नज़र नहीं आपको लगेगी। एक कॉलर है सर हमारे साथ, ज़हीर हैं। गुड मॉर्निंग ज़हीर, क्या कहना चाहेंगे?
मैं ये कहना चाहता हूँ सर कि अक्सर बच्चों को नज़र लग जाती है। बच्चे कोई अब सूट नया पहनाए ना तो उनको नज़र लग जाती है और वो एकदम रोना शुरू हो जाते हैं, तो इसके बारे में क्या कहते हैं?
हम्म क्या कहना चाहेंगे इस
ठीक है सर, प्लीज़ बताइएगा।
अच्छा देखिए, इस केस में भी अब उनका बच्चों को नज़र लग जाती है, उनका I think गालिबन कपड़ों की बात की है, कपड़े पहना,
नए कपड़े पहने तो नज़र लग जाती है, बच्चे रोते हैं।
मतलब बच्चे अगर प्यारे लग रहे हों तो अचानक उनको नज़र लग जाए।
ठीक है। अच्छा, एक तो ये बात कि कभी कभार माँ बाप की भी नज़र लग सकती है। वैसे आम तौर पे मैं उसूली तौर पर बताऊँ कि नज़र आम तौर पर उलमा इसके बारे में कहते हैं कि चलें आप उसको एक अगर फिगर देना चाहें तो let's say ninety five percent of the times नज़र लगती है हसद की वजह से, ठीक है। मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद, तो हम जो उसके लिए जो है ना यानी सूरह फलक और नास पढ़ते हैं, तो असल में हासिद की नज़र लगती है कि जब एक इंसान जो है वो एक बंदे के बारे में हसद की निगाह से उसको देख रहा है और अंदर से सड़ है, तो काइंड ऑफ आप आजकल के ज़माने में कहते हैं नेगेटिव वाइब्स ट्रांसफ़र कर रहा है उसको, ठीक है।
हम्म
तो वो जो नज़र है ना बार बार उसके बारे में कुड़ना और सोचना और ये करना, तो एक नेगेटिव एनर्जी जाती है जिसकी वजह से उसका हालात ख़राब हो जाते हैं और उसके ऊपर एक डाउनफॉल आता है। अच्छा हर अच्छा ये नहीं, इसका ये मतलब नहीं है कि हर बंदा जो हसद करता है उसकी नज़र लग जाती है, ये बात भी ट्रू नहीं है। लेकिन कुछ लोगों के अंदर कुछ एक नेगेटिव एनर्जी ऐसी होती है जो कि अगले को ट्रांसफ़र करके अगले का काम ख़राब कर देती है। तो एक तो ये कि मैंने बताया ना जो सुबह शाम के अज़कार हैं, दुआएं हैं, बच्चे चूँकि छोटे भी हैं तो आप खुद उनके ऊपर पढ़ के फूक सकते हैं, आयतुल कुर्सी पढ़ लें, चारकोल पढ़ लें, इस तरह से, ताकि बच्चे जो हैं वो अल्लाह की
ठीक है, महफूज रहें।
सही, ठीक है जी।
हिफाजत में रहें, महफूज रहें। उसके अलावा ये कि कभी कभार जो मैंने कहा ना कि पाँच परसेंट चांस अपनी भी नज़र लग जाती है, जब इंसान अपने आप को शीशे में देख रहा हो या अपनी किसी चीज़, अपनी गाड़ी को देख रहा हो और कह रहा हो वाह यार क्या गाड़ी है, वैसे मैंने क्या डील मारी है, अब वो ये सोच रहा है लेकिन अल्लाह को, को लेके नहीं आ रहा कि अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का फजल है।
हम्म
बजाय ये सोचने के वो अपनी कह रहा है मेरे खून पसीने की कमाई है, ये मैंने की है, मैंने वो जो जब आप अपने बारे में ज़रा वो इगोटिस्टिकल टाइप के हो जाते हैं ना, तब आप अपनी नज़र भी लगा देते हैं।
हम्म। लेकिन क्या वो भी बुरी बुरी नज़र ही होती है वो भी क्या?
या वो भी नेगेटिव होती है क्योंकि उसमें आप ये कह सकते हैं कि वो हसद तो नहीं है, लेकिन आप कह लो कि उसमें थोड़ी सी एरोगेंस है, उसमें थोड़ी सी डिफाइंस है, उसमें थोड़ा सा अल्लाह ताला को आपने इक्वेशन से माइनस करने की कोशिश की है कि
ठीक है,
ओके।
जैसे मैंने ये सब कुछ किया, तो फिर वो भी बुरा यानी बुरी नज़र के फॉर्म में आ सकता है।
नेगेटिव है वो। ठीक है जी।
अच्छा, क्या ये ज़रूरी है कि नज़र जब लग रही है तो वो शख्स सामने है तो नज़र लग रही है?
नहीं, बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। और ये सवाल आपका अहम इसलिए है क्योंकि आजकल हम हैं जी सोशल मीडिया के दौर में। आप गए किसी बड़े फ़ाइन रेस्टोरेंट में गए, आपने खाना खाया, आपने तस्वीर खींची, आपने Instagram पे डाल दी, आपने Facebook पे डाल दी। अब आपने तो डाल दी लोगों के लाइक्स के लिए, लोग उसमें से कई लोग कह रहे हैं माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह, लेकिन कई लोग हैं जो नहीं कह रहे, कई लोग जो हैं वो जल रहे हैं। तो इस सोशल मीडिया के दौर में ना नज़र का समझें कि जो काम है वो बहुत आसान हो गया, because अभी कोई बंदा आपके बारे में नहीं सोच रहा था, वो अपने दिन को यानी अपना अपना दिन गुजार रहा था जैसे था, एकदम से आपकी एक स्टोरी उसके सामने आती है और वो आपको उस निगाह से नहीं देख रहा, क्योंकि देखें वो कहते हैं ना हेटर्स गोना हेट, तो पीपल ऐसे लोग आगे हैं जो कि आपके साथ शायद उस तरह से रिलेट नहीं कर पा रहे या
हम्म हम्म
ठीक है, तो उनकी नज़र भी लग सकती है, बिल्कुल ठीक है,
आपकी खुशी में खुश नहीं है, तो
ठीक है,
हसद की निगाह ज़ाहिर है वो भी।
तो उसमें ना पोस्ट करने से पहले, यानी पोस्ट अगर आपने करना ही है, इतना आपको अगर है शौक, तो उससे पहले ज़रा अपनी हिफाजत के लिए ना खुद ही कुछ पढ़ लें।
नज़र उतार लें अपनी, ठीक
जी जी
नज़र उतार लें, बहुत
है।
जी बिल्कुल
ज़रूरी है जी। अहमद लाहौर से एक कॉलर लेते हैं जी। जी अहमद, क्या कहना चाहेंगे?
अदनान है हमारे साथ। अदनान गुड मॉर्निंग, हाफिज़ाबाद से आपने कॉल किया, क्या कहना चाहेंगे?
सर मैं ना गवर्नमेंट का मुलाजिम हूँ सर, एक साल हो गया मेरी ना तबीयत नहीं ठीक हो रही, नजर ही लगी है, सारे कह रहे हैं मुझे, उनसे बात कर।
ठीक है जी, वो कहते हैं गवर्नमेंट गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, हफ महीने से बीमार हैं, लगता है नज़र लग गई, लोग यही कह रहे हैं।
सही। अब अब मैं इसके बारे में कुछ कहना मुश्किल है क्योंकि मुझे नहीं पता कि उनके मेडिकल कंडीशन क्या है, सूरत हाल क्या है। तो मेरा हमेशा गो टू रिस्पॉन्स हमेशा नज़र नहीं होता। मैं कहता हूँ पहले आप मेडिकल चेकअप करवाएं, हो सकता है कोई आपकी फैमिली हिस्ट्री हो, हो सकता है कोई और मामला हो, सीधा उस पर कहना कि, लेकिन देखें कुरान पढ़ने से या दुआएं पढ़ने से या अज़कार पढ़ने से कोई नुकसान आपको नहीं होगा, ये तो बात कंफर्म है।
ठीक,
तो चलें जो बाकी हिफाजती चीज़ें हैं वो तो आप करें, मेडिकल इलाज भी करवाएं और साथ साथ अपने आप को यानी कोशिश करें कि पाँच वक्त की नमाज़ जो है उसमें पाबंदगी जो है ना के साथ वो करें।
बेशक,
दूसरा एक और चीज़ ये है कि आप ना जितना ज़्यादा वुज़ू की हालत में रहते हैं उतना ज़्यादा आप शयातीन के शर से प्रोटेक्टेड रहते हैं। ये भी नबी की हदीस है कि जो इंसान वुज़ू की हालत में होता है उसको शैतान नहीं जो है ना छू सकता। जब आप घर से बाहर निकलते हैं तो बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये आप पढ़ लें तो उस उस टाइम शैतान कहते हैं कि आज हम इसके साथ कुछ नहीं बिगाड़ सकते।
ठीक है,
तो कुछ चीज़ें आप अपने उन पे कर सकते हैं, लेकिन बहरहाल इससे पहले कि हम कहें बस जी आपको तो नज़र ही लगी है, पहले आप अपना बाकी टेस्ट वगैरह।
टेस्ट करा लें क्योंकि you never know कि कोई बीमारी हो।
हम्म
एक चीज़ और भी ज़रूर जानना चाहेंगे आपसे, अक्सर ये देखा जाता है कि जी आपने कोई कामयाबी हासिल की, कोई चीज़ भी आपके साथ अच्छी हुई और आपने किसी एक स्पेसिफिक बंदे से शेयर की तो उसके बाद आपको लगा नज़र लग गई है, फिर आपका वो पक्का हो जाता है जी इसको बताई थी ना तो नज़र लगी, पहले भी यही हुआ था, उससे पहले भी हुआ, उससे पहले भी।
जी बिल्कुल
एक बंदे को आपने टारगेट कर लीजिए, ये बंदे को जब बताता हूँ ना नज़र लग जाती है, ये क्या मामला है?
सही, ठीक है। अच्छा देखें, वैसे आप हैरान होंगे कि पुराने वक्तों में ना उलमा और हमारे मशाइख बताते हैं कि कभी कभार किसी बंदे को जिसका पता था ना कि इसकी नज़र लगती है, उसको जेल में बंद कर देते थे, ठीक है, क्योंकि कि यार ये बंदा जो है ना हर किसी से जलता सड़ता रहता है, इसको तो बंद कर दो because इसकी ईवल आई इतनी सख्त है। लेकिन हैविंग सेड that, हम हमें बदगुमानी नहीं करनी चाहिए।
हाँ। हम्म हम्म
आ, लेकिन अगर आपको वैसे मतलब ये हो ना कि जी फॉर एग्जांपल अगर आप यकीन की हद तक कह सकते हो कि मतलब बदगुमानी उसमें नहीं है, उसको आपको पता है कि मैंने और किसी को बताई नहीं है बात, I didn't share with anyone, और मेरे लाइफ में एक ड्रास्टिक सा डाउनफॉल आए, फिर मे बी हम कह सकते हैं कि शायद ऐसी बात हो। लेकिन जनरली मैं कहूँगा कि लोगों के बारे में बदगुमानियाँ ना किया करें, ना ही ये सोचें कि जी। और देखें आ, हमें ये कहा गया है कि अगर आपको किसी पे शक हो तो आप उससे उसके वज़ू का पानी मांग सकते हैं। अब इसमें अगर कोई आपसे वज़ू का पानी मांग ले तो आपको ऑफेंड होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो बंदा आउट ऑफ सेफ्टी प्रिकॉशन कर रहा है, ठीक है।
हम्म
सो फॉर एग्जांपल मेरे पास कोई आता है कि जी ज़िया भाई आप ज़रा वज़ू का पानी दे दें, तो मैं कहूँ भाई तुम्हें क्या तकलीफ है, तुम्हें लगता है तुम्हें लगता है मैं नजरें लगा रहा हूँ तुम्हें, तो इसमें
नहीं, अब ये ये समझना चाहेंगे हम आपसे।
हम्म
देखिए अब टैप वाटर है वो आ रहा है, हम हम उससे वज़ू करते हैं।
जी हम्म
कोई अगर शख्स कहे जी कि पानी दे दे, अपनी टैंकी का पानी दे दें उनको,
नहीं नहीं नहीं, वो जो वज़ू करके, हाँ वो जो पानी बह के आता है ना वो कलेक्ट करना पड़ता है,
अच्छा वो पानी देना है।
अच्छा
अच्छा, यानी जिसकी नज़र लगी है उसके वज़ू का पानी अगर लेंगे और उससे अपने जिस्म पर डाल देंगे तो नज़र उतर जाएगी।
हाँ उतर जाएगी। और ये मैं बताऊं, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस हदीस में उनको कहा था आप गुस्ल करें और पानी जमा करें, वो जो पानी आपका यानी एक दफ़ा पानी ऊपर
और जो सहाबा का वाक़या भी आपने सुनाया था।
अच्छा।
फेंक दिया, वो जो बह के लेफ्ट ओवर है वो पानी उस बंदे के सर के ऊपर से उंडेला जाता है। अब मैं आपको एक मदीना यूनिवर्सिटी का एक वाक़या बताता हूँ।
अच्छा
वहाँ पर एक शेख हैं बहुत बड़े, वो मदीना यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के साथ ना दर्स का मामला कर रहे थे, तो उन्होंने एक उनकी हदीस क्लास चल रही थी, तो क्लास अब माशाल्लाह उसमें कोई पचास साठ स्टूडेंट है, बाकी कुछ सिक्योरिटी एहलकार खड़े हुए हैं। तो अब वो लड़के को बोला कि आप हदीसें सुनाएं, तो उसकी आखिरी क्लास थी, उसने माशाल्लाह हाफजे से पता नहीं कितनी को पचास साठ हदीसें सुना गया, एक भी गलती नहीं की उसने, और पूरी सनद के साथ कि फ़लाँ इब्न फ़लाँ ने इससे सुना, उसने इससे सुना। अब वो जब उसने हदीस सुनाई तो अब सारे ही कह रहे यार वो कमाल स्टूडेंट। अच्छा जैसे ही उसने हदीस का ना औ कमा क़ाला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी बात की, वो धड़ाम से गिर गया।
हम्म
तो शेख साहब ने कहा सारे दरवाजे बंद कर दो, दरवाजे सारे बंद कर दिए। उन्होंने कहा जितने लोग यहाँ मौजूद हैं सारे वज़ू करें और अपने वज़ू का कुछ पानी इकट्ठा करके मेरे पास लेके आएँ। अब वो हर बंदा छोटा छोटे कोई मतलब इतने से जो है ना कप में कोई ग्लास में लेके आ रहा है, वो उन्होंने एक बाल्टी में डाला और वो बाल्टी में जो पानी इकट्ठा हो गया वो फिर उसके ऊपर उंडेला, वो एकदम से उठ के खड़ा हो गया।
ठीक है,
अच्छा।
तो क्योंकि पता नहीं था किसकी नज़र लगी है ना ये भी
तो इसलिए
हम्म
तो ना ये तो अब देखें अब इशू ये है, हमें एक तो ये कि अगर आपको पता है किसकी नज़र लगी है तो फिर आप उससे पानी मांग सकते हैं।
सबके साथ
अगले बंदे को हुक्म ये दिया गया है कि
ऑफेंड नहीं होना चाहिए।
हम्म
वो ऑफेंड ना हो, आ, लेकिन लोग ऑफेंड हो जाते हैं, ठीक है। तो अब और वैसे भी देखिए सोशल मीडिया के दौर में आपको क्या मालूम कि किस मतलब किसकी नज़र लगी है, आप
पता नहीं चलता ना। हम्म
सारे फॉलोअर्स से तो नहीं कह
सारे
बिल्कुल।
सकते ना कि
<laughs>
सारे बानी तो इसलिए वो प्रॉब्लम है।
आप अपना अपना पानी भिजवा दीजिए, वज़ू करके हम वज़ू ऊपर उंडेल लेंगे।
तो इस, उसके लिए फिर हम ये कर सकते हैं, उसका ऑल्टरनेटिव ये है कि अच्छा उसके लिए जो पानी है ना, आप पानी दम वाला खुद बना भी सकते हैं।
दुआएं, जिक्र, अज़कार।
लाइक फॉर एग्जांपल
अच्छा
ठीक है।
उसमें आप ज़मज़म का पानी अगर है तो वो यूज़ कर सकते हैं, बारिश का पानी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वनज़्ज़लना मिनस समाइ माअन मुबारकन, हमने आसमान से बाबरकत पानी नाजिल किया। या फिर चलें टैप वाटर अगर लास्ट रिजॉर्ट है तो वही कर लें। अच्छा, तो उस पर आपने करना क्या है, उस पर आप दम कर सकते हैं पानी पे। आप उस पर सात मरतबा सूरह फातिहा पढ़ लें, उस पर आप चार कुल पढ़ लें, उस पर आप आयतुल कुर्सी पढ़ लें, आखिरी दो आयतें सूरतुल बकरा की पढ़ लें। ये पढ़ के आप उस पर पानी पर दम कर दें, उसी पर इस तरह करके ब्लो कर दें, और फिर ये पानी जो है ना आप अपने सर के ऊपर उंडेल सकते हैं। तो इंशाअल्लाह रहमान, क्योंकि ये एक बाबरकत पानी बना दिया आपने, रुकिया वाटर भी इसको कह सकते हैं, तो इससे भी नज़र उतर
तो इससे नज़र उतर जाएगी। ठीक,
लेकिन
सकती है इंशाअल्लाह।
बहुत शुक्रिया sir.
सबसे अच्छी बात जो उन्होंने बताई वो यही कि बदगुमानी नहीं रखनी किसी के भी बारे में, Because आपको पता नहीं होता कि बहुत सारे लोग इस तरह से रिलेट करना शुरू कर देते हैं या फिर आपके माइंड में आ जाता है किसी के बारे में भी नेगेटिव थॉट्स आना शुरू हो जाती हैं, तो ऐसा आपने नहीं करना।
जी बिल्कुल।
चलते हैं अब एक ब्रेक के जाने, ब्रेक से वापस आएंगे तो सबसे आगे में आपके लिए और बहुत कुछ है।
Welcome back after the break और the sketch is ready. Zarish Niazi ने क्या <laughs> जबरदस्त खूबसूरत स्केच बनाया है सबीन का,
वाकई खूबसूरत है, मैं तो हैरान रह गई, उस तस्वीर से भी अच्छा इन्होंने बनाया है। और स्केच स्केच बनाना वाकई बहुत मुश्किल काम है और हमारे सामने लाइव इन्होंने ये स्केच बनाया है।
ऐसे।
ये देखें आप, डिटेल्स चेक करें इसके अंदर, एक एक बाल, वो जो बाल बता रही थी ना कि नहीं बालों का ऐसा होना बहुत ज़रूरी होती है, स्ट्रीक ऐसी होनी चाहिए, तो वो उसी तरह से उन्होंने उसको फिल भी किया हुआ है। Zarish, thank you so much, बहुत अच्छा लगा। इसको मैं फ्रेम करवा के अपने कमरे में रखूँगी।
और मैं भी thank you कहना चाहूँगा।
<laughs> ये एक्सपेक्ट करेंगे आगे इनका भी बनाए, ज़रूर ज़रूर बनाइएगा जी।
Thank you ji, thank you so much. चलें जी, बढ़ते हैं आगे अपने अगले मौजू की तरफ, और वो है जनाब कि कैसे किसी भी माशरे में ख़वातीन का आगे बढ़ना ज़रूरी है, और कैसे किसी माशरे में, यानी जब हम मेल डोमिनेंट सोसाइटी की बात करते हैं, जैसे पाकिस्तान से मुतालिक कहा जाता है, मर्दों पर कितना रोल, कितनी जिम्मेदारी होती है कि वो ऐसा कंड्यूसिव इन्वायरमेंट पैदा करें कि ख़वातीन आगे बढ़ें और जो उनकी सलाहियतें हैं बरूए-कार लाने का उन्हें मौका मिल सके। तो इन्वायरमेंट फराहम करना मर्दों की बिल्कुल जिम्मेदारी है। तो इसी पर आज हम बात करेंगे, और एक प्लेटफॉर्म है मेल चैंपियंस फॉर चेंज, क्या कर रहा है, कितना चेंज आया है, कैसे मुख्तलिफ इदारों के साथ इनका तआवुन है, इस पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया मेल चैंपियंस फॉर चेंज के कन्वीनर है फ़िज़ा फरहान साहब। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग
अस्सलाम, thank you so much. Pleasure to be here again.
बिल्कुल जी, हमारे साथ मौजूद हैं कवि नसीर साहब जो कि कंट्री मैनेजर हैं लॉरियल पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम सर, welcome to सुबह से आगे।
Thank you ji.
Sir, बहुत शुक्रिया आपका भी। फ़िज़ा, आपकी तरफ आऊँगा। पहला सवाल, मेल चैंपियंस फॉर चेंज की जब हम बात करते हैं, कैसे इसका आगाज़ हुआ और स्ट्रैटेजी क्या है मेल चैंपियंस फॉर चेंज की?
Thank you Shoaib. Male Champions of Change एक इंटरनेशनल बेस्ट प्रैक्टिस है uh, जो मानी गई है कि ख़वातीन के लिए एक्शनेबल और इम्पैक्टफुल काम करने के लिए हमें क्या करने की ज़रूरत है। मैं आपको ये मैंने क्यों लॉन्च किया इसको पाकिस्तान में, क्योंकि मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से मैं कोई पंद्रह बीस सालों से ये जेंडर वुमेन एम्पावरमेंट पे काम कर रही हूँ और हम हमेशा जब भी ख़वातीन की एम्पावरमेंट की बात करते थे, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में हो, चाहे वो पब्लिक सेक्टर में हो, वो आ, होती थी by women to women in a room of women, whereas ninety eight percent जो आपकी लीडरशिप है वो fortunately or unfortunately are men, right? In Pakistan less than two percent of your leadership is women and ninety eight percent are are men. So to create real change, to create real impact, उस असल में एक्शनेबल काम करने के लिए आपको उन लीडर्स को लेके आना है इस प्लेटफॉर्म पे, आपको उन लीडर्स को कन्विंस करना है कि वो कमिट करें और वो अपनी पूरी एफर्ट्स, विलिंगनेस, कॉन्शियसनेस के साथ इसके ऊपर एजेंडा के ऊपर काम करें। सिर्फ तब टेंजिबल चेंज होगा। ये रियलाइज़ किया था ऑस्ट्रेलिया में जो सेक्स डिस्क्रिमिनेशन मिनिस्टर हैं एलिजाबेथ ब्रॉडरिक, दस साल पहले। She launched ten years ago in Australia. आज ऑस्ट्रेलिया में तीन सौ सी ई ओज़ इसका पार्ट हैं और ये एक ना सिर्फ ऑस्ट्रेलियन बेस्ट प्रैक्टिस बन चुकी है बल्कि ग्लोबल बेस्ट प्रैक्टिस बन चुकी है, क्योंकि actually numbers have been picked up, policy reforms पे इन्फ्लुएंस हुआ है। And that's why I thought कि पाकिस्तान को इस तरह तरह की कोई कॉन्क्रीट चीज़ चाहिए जो कि सिर्फ बातें ना हो, एक्चुअल काम हो। एंड that's why दो साल पहले हमने एम सी सी को पाकिस्तान में लॉन्च किया और पाकिस्तान पहला इंटरनेशनल ग्रुप था। एंड टुडे अल्हम्दुलिल्लाह we have twenty six C E Os with us and I am delighted to have Kavi with us from L'Oreal.
बिल्कुल बिल्कुल फ़िज़ा, आपने बिल्कुल ठीक बात की है कि किस तरह से इनिशिएटिव्स लेने कितने ज़रूरी होती है। कवि साहब, आपकी तरफ आऊँगी, आप इस इनिशिएटिव के साथ जुड़े, आप पर्सनली इस पर यकीन रखते हैं कि ख़वातीन को आगे लेकर जाना चाहिए या फिर अगर देखा जाए तो जो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं उनकी रिक्वायरमेंट भी अब बन चुकी है कि आपने ख़वातीन को प्रमोट करना है और उनको एम्पावर करना है?
नहीं, I think as a Pakistani अगर आप देखें and if you go back to our independence, तो कायद आज़म ने उस वक्त एक बहुत इंपॉर्टेंट बात की थी कि इस मुल्क को आगे बढ़ने के लिए औरतों और मर्दों को साथ साथ चलना है, साइड बाय साइड। और दूसरी चीज़ उन्होंने एक और बात की थी, उन्होंने कहा था कि the there are two powers in the world, one is the sword, one is the pen, and the third power is women who are more powerful than the sword or the pen. Sadly Pakistan में, growing up in Pakistan, you realize कि पाकिस्तान में औरतों को अपॉर्चुनिटीज़ नहीं दी गई। सो पर्सनली हमें भी ये रियलाइजेशन होनी चाहिए कि औरतें जो हैं, I think is only around twenty percent जो फीमेल वर्कफोर्स जो uh, हमारी वर्कफोर्स का हिस्सा है, एंड ये नंबर नीचे गया है पिछले पाँच साल में, ऊपर नहीं गया है। And you realize this when you जो हम बात कर रहे थे कि it's a male dominated society and you realize this कि अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल रही। So personally it's a big ambition. At the same time I think as a group, L'Oreal as a group, ये हमारी डी एन ए में है। पिछले पचास साल से हम बात कर रहे हैं you're worth it, L'Oreal Paris has been talking about women. At the same time हमारा जो सेंस ऑफ पर्पस है उसका मेन पिलर्स जो दो हैं वो यही हैं। इसमें एक वुमेन एम्पावरमेंट है और एक जो है डी ई एन आई है। एंड हम एज अ कंपनी भी इसी में बिलीव करते हैं। तो हमारा जो एम सी सी के साथ रिलेशनशिप था, it was very natural because personally I think we believe as part of the employees of L'Oreal Pakistan as men that we need to do something more uh, than what's happening. At the same time, the group also believes that ये करना बहुत ज़रूरी है. So the relationship is very uh, natural.
At the same time, I think the work M C C is doing when we're collaborating is amazing, and uh, this is something that we need to do more of.
ज़बरदस्त। देखिए, you said you need to do more, आप पहले भी करते आए हैं, which is very good, लेकिन मेल चैंपियंस फॉर चेंज से जुड़ने के बाद क़वी साहब ऐसे कौन से नए इनिशिएटिव्स लिए हैं, नए प्लान्स आप लेकर आए हैं? क्योंकि इंक्लूसिविटी की बात करना अपनी जगह, लेकिन कुछ कॉन्क्रीट स्टेप्स लेना जो बताए कि आपने वाकई फिर किया है।
देखिए, जो सबसे बड़ी चीज़ है ना, जो हमने आइडेंटिफाई की अक्रॉस एज अ ग्रुप, वो ये आइडेंटिफाई की तो जो औरतों की जर्नी है ना, हमने उसमें अक्रॉस the board support करना है। You have to realize the difference between equality and equity. Equality ये कहती है कि हर बंदे को एक जितनी चीज़ें उसको डिवाइड कर दो into all the people. Equity ये कहती है अंडरस्टैंड the circumstances और उसके लिहाज से डिवाइड करो। औरतों की अगर आप जर्नीज देखें तो first of all the opportunities, जहाँ पे हम जब हायरिंग करते हैं तो फर्स्ट थिंग is कि is the opportunity made as gender neutral opportunity, सबसे पहली बात वहाँ आती है। दूसरी चीज़ जो हमने करनी शुरू की जिससे हमें बहुत ज़्यादा बेहतरी आई है in the number of females that we have in our work place is कि हमने उनकी सी वी ज़्यादा मांगी हैं। सो, अगर एक अपॉर्चुनिटी खुलती है और दस लोग अप्लाई करते हैं और एप्लीकेशंस में हम कहते हैं कि फीमेल सी वी जो हमें चाहिए in the from the market should be at least three times the male, ताकि अपॉर्चुनिटी इक्वल हो।
Yeah.
Because ये एक फैक्ट है ग्लोबली कि औरतें जो हैं जब तक हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंट नहीं होती हैं अबाउट जॉब पोस्टिंग, वो नहीं अप्लाई करती, वाइल मर्द जब फिफ्टी परसेंट भी कॉन्फिडेंट होते हैं वो अप्लाई कर जाते हैं। तो हमने पहले रिक्रूटमेंट से स्टार्ट की, उसके बाद फिर अक्रॉस the board जो उनकी जर्नी है, जिसमें of course part of being a woman in Pakistan is that you will get married. So married leaves are part of our journey. So every employee gets marriage leaves in L'Oreal Pakistan. उसके अलावा then if you go towards becoming a mother, तो उस पर फिर paternity and maternity both are important, because we also do feel that the husband has to play the role. Pakistan में सैडली जो चैलेंज हमें कम्युनिटीज़ में आता है वो ये आता है कि एक अगर मर्द और औरत काम कर रहे हैं तो औरत और मर्द शाम सात बजे घर पहुंचेंगे, मगर फिर औरत ने बच्चों के स्कूल का होमवर्क भी कराना है और उनको फिर सुलाना भी है, उनको सारे काम औरत ने कराने हैं, आदमी घर जाके काम नहीं करेगा। एंड ये माइंडसेट भी चेंज करने की हमें ज़रूरत है। And hence what we say is कि पटर्निटी लीव ताकि husband is there to help out is there. At the same time जब हम कोविड से वापस आए थे तो हमने एक डिसीजन ले लिया था कि we will not work five days from office, we will work three days from office and two days from home, and our employees are free to choose, and that's helped the mothers ताकि they can spend more time.
Yeah.
At the same time it's helped the the fathers also कि they can also spend more time. साथ साथ हमने uh, uh, so जो पॉलिसीज़ निकाली वो इस तरह निकाली कि अगर आपने स्कूल पिकअप करना है, स्कूल ड्रॉप करना है, तो फादर या mother can leave at any time to pick up the children from school, ताकि ये ना हो कि यार इस टाइम पे मीटिंग है मैं नहीं निकल सकता। So they the support network for the women has to grow up. At the same time पाँच बजे के बाद meetings are not allowed to be set, means that if you want to leave you not, कोई आपके बारे में ये सोच नहीं रहा कि आप जल्दी क्यों जा रहे हैं। So the mother wants to go home earlier, that's there. So these are part of the policies that we have to.
The other thing from equity perspective जो हमने सोचा, जो सोचने की बात है, जो हम काम करें, वो यही है कि जब मटर्निटी लीव से एक खातून वापस आती हैं तो उनको how do you make sure that you accelerate their careers। उनको कभी ये नहीं लगना चाहिए कि अगर मैंने मटर्निटी लीव ली है।
ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। अच्छा, यहीं पर जैसे आपने कहा कि किस तरह से फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जा रही हैं, यहीं से हम ये अंदाज़ा भी लगा सकते हैं, हमने देखा है कि किसी भी इदारे में ख़वातीन को लीडरशिप रोल्स में लाना काफ़ी आसान मामला लगता है कि ठीक है उनको हम फ्रंट लाइन पर लेकर आ चुके हैं, लेकिन वहीं पर जब वो फील्ड में जाती हैं उनको स्ट्रीमलाइन करना, उनको अच्छा माहौल फराहम करना, ये हमेशा से एक चैलेंज भी रहा है। तो इदारों के लिए किस तरह के स्टेप्स लिए जा सकते हैं, इदारे किस तरह से इसको ओवरकम कर सकते हैं?
It's very true, ये एक चैलेंज है। जब हम हेड ऑफिस की बात करते हैं तो ख़वातीन के roles and employability is easier, but जब हम सेल्स फोर्स की बात करते हैं या सप्लाई चेन में बात करते हैं, वहाँ पे चैलेंजिंग इन्वायरमेंट आ जाता है। इंसिडेंटली uh, हमारे यहाँ दो डिविजन्स हैं लॉरियल पाकिस्तान में। जो एक प्रोफेशनल डिवीजन है जो सैलॉन्स को सर्व करता है, वहाँ पे हमारी जो फील्ड फोर्स है और एजुकेशन टीम है, वो हंड्रेड परसेंट फीमेल्स हैं, because they deal with female salon, so वहाँ पे uh, आसान है। हमारे जो डिस्ट्रीब्यूशन सेटअप्स हैं, they very good in a way कि वहाँ पे फीमेल्स आराम से बैठ के काम भी कर सकती हैं। एट the same time जब हम बात करते हैं, जो हमारा कंज्यूमर सेगमेंट है, जो नॉर्मल दुकानों पे जाता है, वहाँ पे फीमेल वर्कफोर्स को लाने के लिए we have implemented something. जिस तरह हम जितनी हमारी फीमेल स्टाफ है, एम्प्लॉयज़ हैं फॉर the sales team, उनको हम ड्राइवर्स देते हैं, ठीक है। सो the idea being कि उनके पास एक comfortable male personality is there with them who is going with them to the field, so they feel a bit sense of comfort. But the biggest challenge is how do we give them the comfort and the confidence that when they go out, they will not face any harassment, they will not face uh, any taboos around this. And challenge वहीं पे आता है। उसके ऊपर हम अपनी जितनी फोर्स है, पार्टनर्स हैं, स्टेक होल्डर्स हैं जिनके साथ हम काम करते हैं, उसके ऊपर हमने उनको sexual harassment and street harassment पे ट्रेनिंग भी दी हुई है।
फ़िज़ा, जिस माइंडसेट की ये बात कर रहे हैं, ये चेंज होना कितना ज़रूरी है, और आप जिस तरह से आपने इनिशिएटिव भी लिया, आप किस हद तक कामयाब हुई हैं? और दूसरा ये बताएं कि जो मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जिस तरह आपके साथ ये जुड़ती हैं जब, तो इसका क्या इम्पैक्ट होता है, क्या आउटपुट होता है?
मेरे लिए एम सी सी की जो खूबसूरती है, वो उसका कलेक्टिव इम्पैक्ट है, क्योंकि when all these C E Os come together, जब ये सारे इकट्ठे होकर काम करते हैं, तो एक तो एक कॉन्शियस एफर्ट होता है कि सब एक टॉपिक को डिस्कस करें, सब ने एक प्रायोरिटी के ऊपर बात करनी है, एक दूसरे से सीखना है। ये जो कैटलाइजेशन है, ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अच्छे काम बहुत लोग कर रहे हैं, बट अपने अपने साइलोज में कर रहे हैं। When you share those best practices with each other and when you cross pollinate, कि अगर किसी ने एक काम अच्छा कर लिया है तो दूसरे को, nobody has to reinvent the wheel, you can adapt that practice and then आप अपनी जर्नी को कैटलाइज कर लें। जो काम आपने दो सालों में करना था, वो आप तीन तीन महीनों में कर लें। लोकल लर्निंग्स के साथ भी और ग्लोबल लर्निंग्स के साथ भी। वो मेरे लिए सबसे ज़्यादा इस पूरे कोलिशन के काम की खूबसूरती है, जिससे I feel कि हम लोगों का कलेक्टिव इम्पैक्ट बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है।
दूसरा, इंस्पिरेशन। जब आप इकट्ठे, we we meet quarterly, there quarterly meetings of the champions. Her quarter we come together, we inspire each other, एक दूसरे से बात सुनते हैं कि किसने क्या काम किया। अब जैसे कवि ने अभी बताया कि लॉरियल में क्या काम हो रहा है, ये आप सुनोगे तो आप खुद कहोगे, यार, हम क्यों नहीं ये काम कर सकते अपने ऑर्गेनाइजेशन में? हम इनमें से तीन चार चीज़ें तो सीख ही सकते हैं। And so that really helps each other build each other up, और ताकि फिर पूरा जो कोलिशन है वो कलेक्टिवली जब काम करता है ना, तो उसमें बहुत स्पीड भी आती है और इम्पैक्ट भी आता है। Plus we also have obviously the possibility of changing mindsets through awareness. बहुत ज़रूरी है ये चीज़ और हमने ये बात एम सी सी में शुरू में ही रियलाइज़ कर ली थी कि ऑस्ट्रेलिया में जेंडर एक्शन प्लानिंग और क्रॉस पॉलिनेशन करके शायद सारे मसले हल हो जाते हों। पाकिस्तान में हमारे कल्चरल कॉनोटेशंस को चेंज करने की ज़रूरत है, हमारे माइंडसेट्स को चेंज करने की ज़रूरत है। बहुत सारे बाइसेस होते हैं लोगों के दिमाग में, नोन बाइसेस होते हैं और अननोन बाइसेस होते हैं, जो बचपन से हमें इनग्रेन किए हुए हैं हमारे दिमागों में, उनको चेंज करने की ज़रूरत है। तो हमने इसमें फिर मज़ीद लोकलाइजेशन की, हमने एक ट्रेनिंग्स का कंपोनेंट भी ऐड किया कि रेगुलरली हम अपने एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग्स कराएं इन टॉपिक्स पे, डाइवर्सिटी एंड इंक्लूजन पे, सेक्सुअल हरासमेंट पे, इंक्लूसिविटी पे, जेंडर सेंसिटाइजेशन पे, ताकि ये एक रेगुलर डिस्कशन रहे, एक रेगुलर इंगेजमेंट रहे, जिससे उनके माइंडसेट्स, उनके बिलीव्स चेंज हो सकें। प्लस I think जो हम अभी कर रहे हैं, that is going to change mindsets. जितने लोग भी अभी हमें सुनेंगे, इस मैसेज को सुनेंगे, देखेंगे कि एक प्राइवेट सेक्टर का लीडर बैठ के, जिसके लिए everything has to be a business case, is talking about women's empowerment, that's why it's so important and it has to be an important discussion. उनका माइंडसेट चेंज होगा ये बातें सुन के कि यार, लॉरियल में मैं अपनी बेटी को क्यों नहीं भेज सकता, राइट? Because L'Oreal में अगर सब कुछ हो रहा है तो मेरी बेटी तो वहाँ पे सेफ है, खुश रहेगी। That's these are the kind of things we need to do collectively, ताकि हम फिर ओवरऑल इम्पैक्ट भी क्रिएट करें, एक्शन भी अचीव करें और माइंडसेट्स को बदलें।
बिल्कुल फ़िज़ा, ये बात भी अहम, लेकिन एट the same time क़वी साहब, मैं आपसे ज़रूर जानना चाहूँगा कि किसी भी इदारे में ख़वातीन को लीडरशिप रोल्स में आगे लाना तो इतना चैलेंजिंग नहीं है, लेकिन जब हम देखते हैं ना फील्ड एरिया में, जब हम देखते हैं सप्लाई चेन में, ऐसे में ख़वातीन को चैलेंजेस बहुत ज़्यादा होते हैं। उन चैलेंजेस को ओवरकम करने के लिए क्या किया जा रहा है?
It's very true, ये एक चैलेंज है। uh, जब हम हेड ऑफिस की बात करते हैं तो ख़वातीन के roles and employability is easier, but जब हम सेल्स फोर्स की बात करते हैं या सप्लाई चेन में बात करते हैं, वहाँ पे चैलेंजिंग इन्वायरमेंट आ जाता है। इंसिडेंटली uh, हमारे यहाँ दो डिविजन्स हैं लॉरियल पाकिस्तान में। जो एक प्रोफेशनल डिवीजन है जो सैलॉन्स को सर्व करता है, वहाँ पे हमारी जो फील्ड फोर्स है और एजुकेशन टीम है, वो हंड्रेड परसेंट फीमेल्स है, because they deal with female salon, so वहाँ पे uh, आसान है। हमारे जो डिस्ट्रीब्यूशन सेटअप्स हैं, they very good in a way कि वहाँ पे फीमेल्स आराम से बैठ के काम भी कर सकती हैं। एट the same time जब हम बात करते हैं, जो हमारा कंज्यूमर सेगमेंट है, जो नॉर्मल दुकानों पे जाता है, वहाँ पे फीमेल वर्कफोर्स को लाने के लिए we have implemented something. जिस तरह हम जितनी हमारी फीमेल स्टाफ है, एम्प्लॉयज़ हैं फॉर the sales team, उनको हम ड्राइवर्स देते हैं, ठीक है? सो the idea being कि उनके पास एक comfortable male personality is there with them who is going with them to the field, so they feel a bit sense of comfort. But the biggest challenge is how do we give them the comfort and the confidence that when they go out, they will not face any harassment, they will not face uh, any taboos around this. And challenge वहीं पे आता है। उसके ऊपर हम अपनी जितनी फोर्स है, पार्टनर्स हैं, स्टेक होल्डर्स हैं जिनके साथ हम काम करते हैं, उसके ऊपर हमने उनको sexual harassment and street harassment पे ट्रेनिंग भी दी हुई है। But that is a message जो लॉरियल पेरिस के थ्रू हम कैस्केड करें कि पाकिस्तान में हम उसकी किस तरह बढ़ाएं, ताकि अगर कोई भी खातून बाहर जाके काम करना चाहे तो she does not have to feel कि यार okay, there's gonna be some challenges in the market. Mm. It uh, having said that, the challenge is still there. And what we're trying to do is कि internal policies and external stakeholders के साथ काम करके make it easier for them to work.
बिल्कुल, जहां हम बात करें कि लीडरशिप रोल में लाना होता है और किस तरह से आप उनको एम्पावर कर सकते हैं, जहां पर एम्पावरमेंट की बात आती है तो कभी साहब माइंडसेट चेंज हो जाता है, आप खातून को एम्पावर करते हैं तो देखने में आया जाए तो ऑर्गेनाइजेशन को तो इसका फ़ायदा होता है, तब्दीलियों की जो आप बात कर रहे हैं उसका ऑर्गेनाइजेशन को डेफिनेटली फ़ायदा होता है, लेकिन इस चेंज से मुल्क को क्या फ़ायदा होता है, किस तरह से एक मुल्क तरक्की कर सकता है अगर आप खातून को एम्पावर करें?
देखिए, पाकिस्तान में सिंपल सी बात है, अभी हम कहते हैं कि हमारी जो औरतें वर्क फोर्स का बीस फ़ीसद हिस्सा है। आप ये ये स्टैट्स हैं, अगर ये आप इसको डबल कर देंगे तो आपकी जी डी पी जो है वो ट्रिपल हो जाएगी। Why why is that? Because right now they are dependent on a single income household. अभी जो इन्फ्लेशन आपकी चल रही है उसकी बेसिस पे it's not easy to survive in a single income. जब औरतें बाहर जाएंगी, वन एजुकेशन आपकी औरतों की एजुकेशन बेहतर होगी, they will have more money to spend on themselves, on medical, on education around themselves. At the same time, uh, businesses जो औरतें uh, women run businesses, and they always do much better and they also employ more women. So that's another thing that we need to build up. So across the board, your um, education for women will get better. Across the board, your G D P will uh, do better. Across the board, uh, the uh, जो uh, upliftment of women will come through when the women join the workforce.
Yeah.
हम हम बात हमेशा ये करते रहेंगे कि yes, आदमियों को they have to make sure that औरतें जो हैं comfortable and make sure that उनको मौके दें, but at the same time we need to make sure that the women को भी हम workforce में लाएं। Sadly यही बात हम करें कि last five years में women in the workforce has gone down as a percentage. It was I think twenty-four percent, it's gone down to twenty-one or twenty-two percent, which should have been the <clears throat> हम international ranking में I think bottom one percent पे आना शुरू हो गए हैं on uh, women in the labor force.
Yeah.
And that's the challenge. And I can tell you, it's not that the jobs are not there. From the labor workforce, the, there are factories who are looking for women to employ. Uh, from even our offices, we are looking for more women. We've mm. found women to be more diligent, better workers, more hardworking uh, when it comes to work. The challenge is that we need to cut the social taboos and say, yaar, how do we make it more comfortable for them to get out?
Yeah.
But I think no one can debate the economics of it. Ki agar if we have more women, Pakistan ki prosperity in the next five to ten years is dependent on how many women come into our workforce in the next five to ten years.
बहुत शुक्रिया फ़िज़ा साहिबा, बहुत शुक्रिया कवि साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे।
Thank you.
Thank you so much. बहुत शुक्रिया।
Thank you. Pleasure being here. Thank you ji.
और नाज़रीन, इसी तरह वक्त का ख़त्म, मुलाकात मंडे को करेंगे। दुआ में याद रखिए। Do give us your feedback. अल्लाह हाफिज़।